सब्सक्राइब कीजिए ऐस्टो जैमेनी चानल को और बेल का बटन ज़रूर दबाईए ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको जल से जल मिल पाए नमस्कार दोस्तों आज मैं फिर आज़र हूँ एक नए वीडियो के साथ आपके पनी चैनल एस्टो जैमिनी दे कॉजमिक खिलर में आज मैं काले मिर्च से बहुत ही बहतरीन प्रयोग बताऊंगा स्पेशली उन लोगों के लिए जो लोग मेहनत तो बहुत करते हैं लेकिन उनको ज़्यादा आउटकम नहीं मिलता या आउटपुट नहीं मिलता कई बार ऐसा भी होता है कि विचारे घंटो घंटो नौकरी करते हैं जॉब करते हैं पर उनके सैलरी नहीं बढ़ती है दुकान खुली रहती है कस्टमर आते नहीं है ग्राहत जो है सिर्फ माल का दाम पूछते हैं और चले जाते हैं खरीते कुछ नहीं है तो ऐसी स्थिती में आपको करना ये है कि एक मुठी साबुत काली मिर्ष लेनी है और उसको एंटी क्लॉक्वाइज उस व्यक्ति के उपर से घुमा लेना है एंटी क्लॉक्वाइज इस तरह से घुमाने के बाद उसको सडक पे फेक के आना है अगर में सडक है तो बहुत अच्छी बात है अगर चोटी मोटी सडक भी है तो कम से कम ऐसा हो कि गाड़ियां उसके उपर से चली जाएं मतलब जो काली मिर्च अपने इस रख पे डाले हैं वो गाडियों के प्रभाव से या उसने के प्रेशर से चूर चूर हो जाए चकना चूर हो जाए या पिचक जाए तो उससे सबसे एफेक्टिव यह चीज़ होगा कि जिस कारण से उनको बाधाय आ रही थी अपने जो भी का पूचते हैं और चला जाते हैं वहाँ पर यह और भी जादा सरका रख है तो जब भी इस तरह का प्रयोग करते हैं तो दुकान में ग्राहां को की संख्या बढ़ती है और साथ में सेल भी बढ़ता है उस दुकान में अक्सर मैंने देखिया है कि ऐसे लोग अगर यह हर शनि जाता है तो ऐसा अगर हर शनिवार अगर आप करते रहते हैं तो नजर तो उत्रेगा ही साथी साथ जो भी नेगटिविटी है आपके अंदर आपके साथ या आपके इर्द गर्द वो तुरंद ही खतम हो जाता है और एक बहतरी नुपाय है इसपेशली उन लोगों के लिए जो लोग कोट कचरी के केस में फसे वे हैं या आपके विरोधी या आपके दुश्मन जो है वो जीतते नजर आ रहे हैं या ऐसा हो रहा है कि वो कोट केस जो है आगे ही नहीं बढ़ पा रहा है तो आपको करना यह है पांच साबुत काली मिर् मिर्चो को तोड़ देना है यानि कुचल देना है और फिर उस कोट कचरी का जो केस है उसमें जो डेट पड़ी है उसमें आप जा सकते हैं तो इससे जो इफेक्ट आएगा वो यह आएगा कि जो केस आपके अगेंस में था वो आपके फेवर में आना चालू हो जाएगा और उस जगह पर आपको वो काली मिर्श खुद डालनी है या किसी के तुरू डलवा देते हैं तो बहुत अच्छा रहता है अगर आप खुद डाल के आए उस रास्ते के उपर से जिस रास्ते से आपका शत्रू आ रहा हो या जिस और से आपका शत्रू आ रहा हो और उसके पैरों में आपको भी दोस्ती करनी चाहिए और केस को जो है कोट के बाहर ही खतम कर देना चाहिए या सल्टा लेना चाहिए ठीक है अगर आप इसा करते हैं तो डेफिनेटली कोई भी दुश्मन जो आपके अगेंस्ट में आपको बरबाद करना चाहता है या आपके अगेंस्ट में शडियंत्र कर रहा है वो आपका मित्र बन जाएगा तो आपको मेरे विपाय कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए दोस्तों के साथ शेयर कीजिए अगर आप नए है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले झाले वाँ